विचारों से प्रेरित थे, उदारवादी। और गरम दल से मतलब क्रांतिकारी। आप जानते ही होंगे भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, ये तीनों एक साथ भारत के क्रांतिकारी बहादुर तीनों एक साथ मां भारती के लिए फांसी पर लटक गए। लेकिन दुनिया को या करोड़ों भारतवासियों को यह मैसेज नहीं दिए कि हम बुजदिल गंवार हैं। एक बार उनके आंखों में आंसू नहीं, फांसी के फंदे को देखकर किसी भी तरह से याचना नहीं, बस हमें आजादी चाहिए, इसके लिए फांसी नहीं, और भी जो हो ले लो, लेकिन भारतीय मां को हम आजाद देखना चाहते हैं। हंसते हंसते फांसी पर लटकना, ये भारतीय युवाओं को मैसेज दिए कि बस फांसी कबूल करो, बस उसके पहले आजादी, आजादी से समझौता नहीं, फांसी नहीं, कुछ भी हो जाए आजादी। ये, ये मैसेज मिला भारत के युवाओं को, भारतवासियों को कि भारतीय मां को आजाद करना है, इसके लिए कोई भी कीमत चुकाना पड़े, फांसी नहीं, कुछ भी, बट आजादी। ये मैसेज गया और ये इतनी ताकत, इतना प्रेरणा मिला, उसके बाद युवाओं में और जबरदस्त चेतना आई, जबरदस्त लाई, अंग्रेजों की हालत बिगड़ने लगी। अगर ये लोग कायर होते तो जो युवा थे उनके अंदर क्या आता, उनके अंदर भी मैसेज कायरता का जाता, बुजदिली का जाता, और राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रवादी भावनाएं कमजोर होती, और जब कमजोर होती तो शायद आज तक हम लोग गुलाम ही होते। क्लियर? आज तक गुलाम नहीं है। ये श्रेय कंट्रीब्यूशन किनको जाता है? ऐसे ही बहादुर लोग। आपको याद होगा, आपके यहां बटुकेश्वर दत्त की कहानी की बात किया जाए, बीके दत्त, बटुकेश्वर दत्त एक ऐसे युवा थे जो लीन थिन पर्सनालिटी थी, एकदम दुबले पतले। उतना दुबला आप लोग जितने भी लोग बैठे हैं सामने, कोई उतना दुबला नहीं है, बिल्कुल लीन थिन थे। ये भी उतने दुबले नहीं है, मत संकेत कीजिए, बिल्कुल दुबले पतले। लेकिन सच्चाई है कि ताकत सिर्फ यहां से नहीं, यहां अंदर से होता है। अंदर से आप मजबूत है ना, तो किसी भी परिस्थिति को फेस करेंगे, डर नहीं होगा। सोचिए, बटुकेश्वर दत्त की एक घटना का एग्जाम्पल मैं दूंगा। BK Dutt, Batukeshwar Dutt British parliament में बिल्कुल अंदर बम रखने में सफल रहे, और रखे ही नहीं, बम फोड़ भी दिए। आप सोचिए, ब्रिटिश गवर्नमेंट की सिक्योरिटी जबरदस्त थी, लेकिन ब्रिटिश पार्लियामेंट में इतनी सिक्योरिटी होते हुए हमारी भारतीय मां का बहादुर जाबाज बीके दत्त को ब्रिटिश गवर्नमेंट की सिक्योरिटी नहीं रुक पाई। बम विस्फोट हुआ, फूटा। उन्होंने बोल दिया, जब सिक्योरिटी फोर्सेस बीके दत्त को पकड़ रहे हैं, बम विस्फोट होने के बाद बीके दत्त ने बोला, बाहरों मेरा उद्देश्य तुम लोगों की हत्या करना नहीं था। अगर मेरा उद्देश्य तुम लोगों का हत्या करना होता तो ये सिंपल बन नहीं बनाते हो, बनाए होते, इसी को और सारे विस्फोटक पदार्थ ज्यादा मिलाकर पावरफुल बनाए होते, तुम सभी की हत्या हो जाती। लेकिन मेरा उद्देश्य तुम लोगों को मारना, हत्या करना नहीं था। मेरा उद्देश्य था हम बहादुर भारतीय युवाओं का मैसेज देना कि तुम्हारे सिक्योरिटी फोर्सेस, तुम्हारे अत्याचार, तुम्हारी घिनौने गंदे पॉलिसी नीतियां हम लोगों को लंबे समय तक रोक नहीं पाएगी। हम बहादुर हैं, कायर नहीं है। ये मैसेज देना सिर्फ था। तुम्हारी सिक्योरिटी धरी की धरी रह गई, मैंने जो चाहा कर लिया, कल भी जो चाहे कहीं भी किसी को उड़ा सकते हैं। ये मैसेज देना मेरा उद्देश्य था। सोचिए, मैंने इसीलिए कहा कि ताकत सिर्फ बाह्य, बाहर से नहीं, बहुत मजबूत हैं, अंदर से कमजोर हैं तो एक इतना बड़ा डंडा देख के भी भगेंगे। अगर अंदर से है तो पता चले कहां से ताकत आएगी। एक सैंतालीस से भी डर नहीं। याद कीजिए, एक बीएसएफ के जो जवान थे, नाम उनका याद आ रहा है, बीएस चेतन चीता शायद नाम था। बीएसएफ में सीएपीएफ के द्वारा जो होते हैं डिप्टी कमांडेंट थे। ये घटना आप लोग भूल गए, पुरस्कार भी उनको मिला है। उनकी एक आंख चली गई, आतंकवादियों ने नौ गोलियां मारी। ये दो साल पहले की बात है, सारे चैनल पर हाईलाइट। अभी कुछ दिन पहले, हफ्ते दस दिन पहले जी न्यूज पर भी दिखाया गया था। और हो सकता है ये पंद्रह अगस्त आ रहा है, इनकी चर्चा होगी, होता रहता है उनकी बहादुरी का मिसाल मैं सुना दूं, इतना जल्दी मत भूलिए आप लोग। चेतन चीता को नौ गोलियां लगा आतंकवादियों की, और ध्यान दीजिएगा वो घटना नहीं भूलता है। आंख में भी गोली, आंख एक चला गया। नौ गोली लगने के बाद, और आतंकवादी का गोली का मतलब सिंपली खुटखुटिया तमंचा का नहीं, कैसा होगा गोली आप समझ सकते हैं। आतंकवादियों के पास कैसे हथियार, आतंकवादियों के गन से जो गोली लगा, एक दो नौ नहीं, नौ गोली लगने के बाद भी भारतीय मां का वो शेर अपने को मरा, अपने को कमजोर घायल नहीं समझा। नौ गोली लगने के बाद अपने गन से ऐसे चार आतंकवादियों को डेड बॉडी, नौ गोली के बाद भी अधिक से अधिक दुश्मन को मारो, यानी अपने जाने से पहले ये चार को डेड बॉडी बना दिया। ये भूलता नहीं है, चार डेड बॉडी। इस बात की चर्चा हमारे यहां नहीं, वर्ल्ड मीडिया करने लगी। गजब का बहादुर जवान, नौ गोली जिसको लग गया और अपने को इतना ताकतवर मान रहा है, नौ गोली के बाद भी चार आतंकवादियों को क्या बना दिया, डेड बॉडी। उसके बाद हॉस्पिटल सब कुछ ट्रीटमेंट हुआ, एक आंख तो चलाई, आंख में गोली लग गई, एक आंख से देख रहे हैं और एक आंख से देखते हुए कितने को ढेर कर दिए, चार। सोचिए। तो इसलिए ताकत की बात किया जाए तो बाह्य एक्सटर्नली सिर्फ नहीं, वो कहां से होता है, बी के दत्त ही नहीं, आज भी कई दत्त हैं, ये एग्जाम्पल है। तो आइए उन्हीं परिस्थितियों की मैं बात करूंगा। इन्हीं परिस्थितियों में धीरे धीरे हमारे आप जैसे लोग ही नहीं, काफी जो एजेंट थे वो भी अपने तरीके से मांग करने लगे संविधान सभा का। तो सबसे पहले आज के क्लास में हम लोग बातें करेंगे संविधान का निर्माण, मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो हम लोग बातें करेंगे, टॉपिक है संविधान का निर्माण। भारतीय संविधान का निर्माण हुआ था संविधान सभा के द्वारा। तो जो संविधान सभा, जो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग किया, हम लोग उस पर बातें करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली अपने अस्तित्व एग्जिस्टेंस में कैसे आया। संविधान सभा की मांग भारतीय युवाओं के द्वारा, भारतीय नेताओं के द्वारा होने लगी। तो संविधान सभा की मांग, डिमांड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली कैसे हुआ, पहले इसकी मांग करेंगे हम। तो इस टॉपिक में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे संविधान सभा की मांग। संविधान सभा की मांग, डिमांड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली, संविधान सभा की मांग। कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली की डिमांड आपसे क्वेश्चन होगा, first time constitutional assembly demanded by which leader? पहली बार संविधान सभा की मांग किस नेता के द्वारा किया गया? जानते होंगे शायद, कौन? जवाहरलाल नेहरू। और कोई? एम एन रॉय। और कोई? वेरी गुड, बाल गंगाधर तिलक। कब? 1985। 1985 तक हमारा देश आजाद नहीं था। एटीन, 1895, वेरी गुड, बहुत देर से याद कीजिए। तो ये समय था 1895, बिल्कुल सही इन्होंने बताया। और ये कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। तो बीजी तिलक, बीजी तिलक, बाल गंगाधर तिलक ने पहली बार संविधान सभा की मांग 1895 में। दरअसल एक कॉन्स्टिट्यूशनल बिल, एक संविधान विधेयक इन्होंने लाया और उसी कॉन्स्टिट्यूशनल बिल, उसी संविधान विधेयक के द्वारा इन्होंने मांग किया अठारह सौ पंचानवे में कि हम भारतीयों के लिए एक संविधान सभा होना चाहिए जो भारतीयों के लिए संविधान निर्माण का काम करे और उसी संविधान के द्वारा भारत की पूरी व्यवस्था सब कुछ होना चाहिए, ये मांग की।
बट इनकी डिमांड, इनकी मांग जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने रखी गई, कॉन्स्टिट्यूशनल बिल, संविधान विधेयक के माध्यम से जो इन्होंने मांग रखा, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनके मांग को सीधे से डिनाई कर दिया, इनकार कर दिया। कोई चर्चा ही नहीं, ये भी नहीं कि भारतीय नेताओं से कुछ चर्चा भी करें, कुछ मान लीजिए वादे भी करते कि आज नहीं, इतने समय के बाद, इतने समय के बाद विचार करेंगे, ऐसा भी नहीं, सीधे से डिनाई। अब आप सोच सकते हैं जब भारतीय नेताओं ने यह मांग किया, और वो भी साधारण नेता नहीं, उस समय के एक जाने माने प्रखर वक्ता थे, बहुत तेज तराक लीडर, माने जाने देशभक्त, और इतने महान नेता के मांग को सीधे से इनकार किया गया, तो भारतीयों में आक्रोश, नाराजगी बढ़ेगी कि नहीं? पक्का बढ़ेगा, बड़ी नाराजगी। और इस प्रकार से शक्ति प्रदर्शन होने लगा। शक्ति प्रदर्शन कैसे? ब्रिटिश गवर्नमेंट की कोई भी पॉलिसी है, उनका विरोध भारत के किसी पर्टिकुलर एरिया में नहीं, ऑल ओवर इंडिया के विभिन्न क्षेत्रों में उसकी प्रदर्शन, गांव के लोग हैं वो भी प्रदर्शन, खेतों से निकलकर किसान भी सड़कों पर जबरदस्त प्रदर्शन यूनिटी के साथ, स्टूडेंट कॉलेज से निकल रहे हैं, कॉलेज से निकलते हुए भी मां भारती के सपोर्ट में ब्रिटिश गवर्नमेंट के पॉलिसी का विरोध। इसी प्रकार से व्यापारी भी, डॉक्टर, टीचर, एडवोकेट, सभी वर्ग, यानी जबरदस्त यूनिटी के साथ प्रदर्शन होने लगा। और इस प्रकार से पॉलिसी क्या थी कि हम डिमांड को रोकेंगे नहीं, मांग जरूर करते रहेंगे, लेकिन मांग किस तरीके से करेंगे, हम मांग को करेंगे बट किस तरीके से करेंगे, लगातार मांग करते रहेंगे, मांग नहीं छोड़ेंगे, लेकिन साथ साथ क्या करेंगे, हम अपने शक्ति को भी दिखाएंगे कि हम आपसे कम नहीं। और ये यूनिटी जबरदस्त भारत के विभिन्न क्षेत्रों में सब हम प्रदर्शन करेंगे और साथ साथ मांग भी नहीं छोड़ेंगे। भले ये मना कर रहे हैं, डिनाई कर रहे हैं, लेकिन बीच बीच में मांग करेंगे और शक्ति का प्रदर्शन। तो एग्जाम ओरिएंटेड बातें मैं करूंगा, हर डिमांड को, हर बात को नहीं। आप एग्जाम नहीं है, कंपिटिटिव बातें करेंगे। नेक्स्ट डिमांड की बात किया जाए तो ये डिमांड 1922, 1922, और किसके द्वारा, किसके द्वारा मांग किया गया? महात्मा गांधी। एक चीज ध्यान दीजिए, महात्मा गांधी ने जो मांग किया था, इनके मांग का तरीका, मांग के लिए जो प्रस्तुति इनका था थोड़ा अलग था। इन्होंने कैसे ये सेल्फ गवर्नमेंट, स्वराज, इन्होंने जो मांग किया इसमें वर्ड इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली, संविधान सभा शब्द का प्रयोग ही नहीं किया। मांग किसका किया? संविधान सभा, बट संविधान सभा शब्द प्रयोग नहीं। डिमांड इनका कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली का था, बट कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली वर्ड नहीं यूज किया। इन्होंने इस तरीके से मांग किया, स्वराज ब्रिटिश गवर्नमेंट के थ्रू दी गई कोई गिफ्ट, कोई उपहार नहीं होनी चाहिए।
ये भारतीय जनता के, स्वयं भारतीय जनता के इच्छा से उत्पन्न होना चाहिए। आप ये बताइए, हम आप भारतीय लोगों को तो सुनने में अच्छा लग रहा है कि गजब का चैलेंज महात्मा गांधी ने दिया कि आप कुछ ना करें हमारे लिए, हम स्वयं भारतीय अपने इच्छा से, आपके द्वारा कोई गिफ्ट कोई उपहार नहीं। गिफ्ट उपहार जो महात्मा गांधी ने शब्द इस्तेमाल किया कि आपके द्वारा कोई गिफ्ट नहीं चाहिए, इसका मीनिंग क्या समझ रहे हैं आप लोग? गिफ्ट से मतलब टाइम टू टाइम, समय समय से ब्रिटिश गवर्नमेंट हम लोगों के लिए कुछ न कुछ पॉलिसी लाती थी, और जो पॉलिसी लाती थी वो पॉलिसी दिखाती थी कि भारतीय जनता के इंटरेस्ट में है, आपके हित में है, लेकिन हमारे हित में नहीं होती थी। इसलिए हम भारत के लोग उन पॉलिसीज के विरोध करते थे। तो इसी को महात्मा गांधी जी ने गिफ्ट उपहार व्यंग्यात्मक शब्दों में कहा कि ये हमें गिफ्ट नहीं चाहिए, यानी हम अपने लिए स्वयं व्यवस्था। गिफ्ट से मतलब समझ गए, बट अपनी डिमांड में इन्होंने संविधान सभा शब्द नहीं प्रयोग किया, इन्होंने शब्द प्रयोग किया सेल्फ गवर्नमेंट, स्वराज शब्द का प्रयोग किया। तो आपसे कमीशन अगर क्वेश्चन करता है कि सेल्फ गवर्नमेंट वर्ड यूज करके स्वराज शब्द का प्रयोग करके संविधान सभा का मांग किस भारतीय नेता ने किया था, क्या जवाब होगा? किस भारतीय नेता ने without constitutional assembly word use किए, बिना संविधान सभा शब्द प्रयोग किए संविधान सभा का मांग किया? महात्मा गांधी। इन्होंने प्रयोग संविधान सभा शब्द का नहीं किया, बट मांग किसका किया? उसी का। और यह भी पूछा गया है कि महात्मा गांधी जी ने संविधान सभा का मांग कब किया था, आपका जवाब क्या होगा? आप समझ गए, गवर्नमेंट ने इनको भी डिनाई किया, इनकार किया, लेकिन लोगों में नाराजगी पहले से ज्यादा बढ़ा। क्यों? महात्मा गांधी एक ऐसे नेता थे जो हम करोड़ों भारतीय स्त्री पुरुष उनमें बड़ा फेथ, बड़ा विश्वास, भरोसा रखते थे। किसी नेता की सफलता असफलता डिसाइड होता है उसके फॉलोअर पर। कोई बहुत बड़ा अपने को नेता बनता है और उसके चार भी फॉलोवर ना हो, समर्थक ना हो, उस नेता को क्या कहेंगे? फेल है, असफल है। और कोई ऐसा हो जो देश की करोड़ों पब्लिक उसको समर्थन करती है, उसकी सफलता का कारण क्या होगा? वही। तो इस तरह से महात्मा गांधी उस समय एक ऐसे लीडर थे जो स्त्री पुरुष सभी लाखों करोड़ों पब्लिक का सपोर्ट समर्थन मिलता था। यही कारण था कोई भी आंदोलन ये शुरुआत करते थे सफलता मिलती थी। क्यों? क्योंकि देश के लाखों पब्लिक इनको सपोर्ट समर्थन करते थे और यही कारण था कि इनके आंदोलन की जो शुरुआत होती थी ब्रिटिश गवर्नमेंट की हालत बिगड़ जाती थी। इतने पॉपुलर, इतने लोकप्रिय थे, इतने ग्रेट महान हम भारतीय लोगों के निगाह में। इसलिए भारतीयों को बड़ा तकलीफ हुआ कि हमारे महान नेता ने जो मांग किया, ये जो मांग किए थे, लोगों को काफी होप उम्मीद था कि एग्जैक्टली भले ही डिमांड को ब्रिटिश गवर्नमेंट फुलफिल ना करे, एग्जैक्ट भले ही पूरा ना करे, बट कुछ वादे एश्योरेंस पक्का देगी। इनकी बातों को तो ब्रिटिश गवर्नमेंट इनकार बिल्कुल बिल्कुल इनकार तो नहीं करेगी, कुछ ना कुछ जरूर। लेकिन सीधे से जब इनकार किया, डिनाई, तो लोगों में नाराजगी बढ़ गई।
और लोगों ने यह भी सोचा कि महात्मा गांधी ने पर्सनली अपने लिए तो कुछ डिमांड ही नहीं किया, इनका डिमांड हम संपूर्ण देशवासियों के लिए, और इनके डिमांड को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डिनाई किया, इसलिए लोगों में आक्रोश, नाराजगी पहले से ज्यादा बढ़ गया। स्ट्रेटजी क्या थी? भारतीय नेताओं की स्ट्रेटजी थी, भले ही ये डिमांड फुलफिल नहीं कर रहे हैं, बट हम लगातार क्या करेंगे, करेंगे डिमांड, भले ही फुलफिल न करें, और साथ साथ अपनी शक्ति का प्रदर्शन भी। इसी स्ट्रेटजी पर चलती रही हम नेताओं की मांग, भारतीय लोगों की मांग। नेक्स्ट डिमांड कब हुआ? ये नेक्स्ट डिमांड हुआ इन 1924। किसके द्वारा हुआ था? पंडित मोतीलाल नेहरू। तो पंडित मोतीलाल नेहरू जी उस समय के एक काफी सीनियर लीडर हुआ करते थे। इनके द्वारा मांग हुआ, लोगों को उम्मीद यहां भी, लेकिन सीधे से इनके मांग को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनकार कर दिया, डिनाई कर दिया। मैं बता ही चुका हूं, स्ट्रेटजी ये थी कि भले ही मांग पूरा नहीं करेंगे, बट हम मांग करना छोड़ेंगे नहीं और अपने शक्ति का प्रदर्शन भी नहीं छोड़ेंगे, समय समय में अपनी शक्ति का प्रदर्शन भी करेंगे। ये उम्मीद था कि जब ऐसा करते रहेंगे तो एक दिन आएगा इनको झुका देंगे और हम जो चाहते हैं होगा। तो इसी सिलसिले में आगे भी डिमांड चलता रहा। नेक्स्ट डिमांड जो हुआ इस प्रकार से, और नेक्स्ट डिमांड हुआ था, ये हुआ इन 1934। आपने अभी एक नाम रखा था, क्या नाम रखा था? एम एन राय। तो एम एन राय साहब शायद आप लोग जानते होंगे, उस समय कम्युनिस्ट के एक बहुत ही सीनियर लीडर थे। तो ये कम्युनिस्ट पार्टी के बहुत ही सीनियर लीडर थे। एम एन राय की विशेषता क्या माना जाता है? किसी भी बात को किसी मन से या कहीं भी अपनी बात को रखते थे तो बड़े ही तार्किक ढंग से, बड़े रीजनेबल ढंग से अपनी बातों को प्रेजेंट करते थे, चाहे वाइस राय हो या कोई भी उस समय का ऑफिसर हो ब्रिटिश गवर्नमेंट का, अपनी बातें बड़े प्रभावशाली तरीके से, बड़े रिप्रेजेंटेटिव, मतलब एक रिप्रेजेंट करने का, प्रस्तुत प्र-, करने का जो तरीका उनका था अपनी किसी भी मुद्दे को, तो बड़े ही प्रभावशाली ढंग से, बड़े तार्किक ढंग से। तो इसलिए लोगों को उम्मीद था कि ये सब ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट संविधान सभा की मांग रखेंगे तो इतने प्रभावशाली ढंग से, इतने तार्किक ढंग से ये प्रस्तुत करेंगे कि पूरी तरह से भले ही मांग को स्वीकार न किया जाए, बट कुछ बातें तो पक्का इनकी ब्रिटिश गवर्नमेंट स्वीकार करेगी, कुछ वादे एश्योरेंस, या हो सकता है कुछ पार्शियली आंशिक कुछ बात मान लेगी, बिल्कुल इनकार करेगी ऐसा लोगों को उम्मीद नहीं था। लेकिन हुआ क्या, 1934 में इतने सीनियर लीडर, तेज तराक वक्ता, जब इन्होंने अपनी बातों को ब्रिटिश गवर्नमेंट के समक्ष रखा, कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली की डिमांड, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बहुत इजीली आसानी से इनके भी डिमांड को सीधे से डिनाई किया। आप समझ सकते होंगे अब लोगों के अंदर क्या, आप देखे होंगे जब कभी भी किसी रिजल्ट के लिए बड़ी उम्मीद है आपको, एनडीए दे रहे हैं सीडीएस, और एक अटेम्प्ट दे चुके हैं, दूसरा अटेम्प्ट बड़ी तैयारी में है, पूरा उम्मीद है रैंकर हो सकते हैं, लेकिन रिजल्ट क्या गया? निगेटिव। तकलीफ ज्यादा होगा या कम? फर्स्ट अटेम्प्ट दिए, कोई खास तैयारी नहीं है, तो उस समय ज्यादा तकलीफ नहीं। क्यों? अपने को ही कहेंगे भाई हम तो तैयार थे ही नहीं, हम कितना समय पढ़े ही थे, हम तो टाइम ही नहीं दिए, इसलिए रिजल्ट का बहुत इंतजार भी नहीं, तकलीफ भी नहीं होगा। आज ये बताइए, पूरा देश दुखी है मैरी कॉम को लेकर। क्यों? मैरी कॉम का सिर्फ परिवार नहीं और कुछ थोड़े से लोग नहीं, सिर्फ असम राज्य नहीं, पूरा देश। क्यों? आज चैनल पर जो सच्चाई बताया जा रहा है, कुछ चैनल पर खबर सुने होंगे, सच्चाई बताया जा रहा है, मैरी कॉम की कमी नहीं रही है, वो मेडल मिलता। सच्चाई आप लोग चैनल पर खबर देखिए, मैं भी देख के आ रहा हूं, अभी अभी थोड़ी देर पहले देखा। सोचिए तो इस तरह से क्यों दुखी हैं भारतीय? क्योंकि मैरी कॉम से सिर्फ उम्मीद नहीं, रियली मेडल मिलता। कहां पर कमियां हैं, क्या हैं, बहुत सारी बातें आज विभिन्न तरह के पत्रकार जो एक्सपर्ट हैं, जो वहां पहुंचे थे, अपने आंखों से देखे, वो लोग उसी तरह की प्रस्तुति वहीं से दे रहे हैं कि क्या क्या, कैसे कैसे, कहां कहां कमियां, मतलब सिर्फ मैरी कॉम की। ये बताइए, कुछ ऐसे लोग जो ये विरोधी कि इनका इतना एज, हम कहते हैं कोई एज कम हो या ज्यादा, उसकी एबिलिटी देखी जाएगी। कोई आईएएस एग्जाम दे रहा है, 21 साल 4 महीने है, इसलिए फेल किया जाए क्योंकि 21 साल 4 महीने का है, जिसका अटेम्प्ट खत्म हो रहा है उसको सफल करो, ये कोई तरीका है? ये गलत है कि नहीं? अगर 21 साल 4 महीने में आईएएस की एबिलिटी रखता है उसको रैंकर होना चाहिए। तो इस तरह से जहां पर मेरे कहने का मीनिंग यही है कि जहां पर ज्यादा उम्मीद है रिजल्ट का, किसी भी तरह की उपलब्धि की, अचीवमेंट की ज्यादा होप है और वो आपको नहीं प्राप्ति होती है, अचीव नहीं करते हैं, तो तकलीफ ज्यादा होगा। यहां पर भारतीयों को ज्यादा तकलीफ होने का यही कारण था। अब सुनिए, परिस्थिति काफी बदल चुकी थी, अब आप कमजोर नहीं थे। क्यों परिस्थिति क्या बदल चुकी थी, उस परिस्थिति को आपको दिखाना चाहूंगा। आपके देश में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्टैब्लिश हो चुकी थी और कब की बात है आप जानते होंगे, दिसंबर 1885, आप सभी लोग जानते होंगे, दिसंबर 1885 की बात है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो हम भारतीयों के लिए एक बड़ी ताकत, आप सोच रहे होंगे कैसे हमारी ताकत थी, मैं अभी शॉर्ट में कुछ सेकंड में सुना दे रहा हूं कैसे ताकत थी। दिसंबर 1885 में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्टैब्लिश हुआ, स्थापित हुआ, आप जानते होंगे किसने किया था?
ए ओ ह्यूम ने। अब जरा ये बताइए, ए ओ ह्यूम एक इंग्लिशमैन था, एक अंग्रेज था, भारतीयों के लिए एक ताकत आखिर क्यों खड़ा किया? वो तो अंग्रेज था, वो दुश्मन थे, हमारे गुलाम बनाए थे, तो वो हमारे लिए ताकत क्यों खड़ा करेंगे? कारण क्या था? कोई बताएंगे? ध्यान दीजिए, वास्तव में देखा जाए तो ये ए वो ह्यूम की दिमाग की उपज नहीं थी। आपके कंट्री में एक वायसराय था, उस वायसराय का नाम था वायसराय लॉर्ड डफरिन। और वायसराय लॉर्ड डफरिन की माइंड बड़ा ही शार्प था, बहुत तेज दिमाग था। उसने क्या सोचा, परिस्थिति को देख लिया और समझ गया कि भारतीयों पर लंबे समय तक हमारी गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट गुलाम नहीं बना पाएगी। इनके अंदर इतनी हौसले हैं, इतनी अवेयरनेस बढ़ गई, इतनी नेशनलिटी, राष्ट्रीयता, इतने जुनून है आजादी की, इतने बहादुर हैं, इनको लंबे समय तक गुलाम बनाना संभव नहीं। डफरिन ने क्या बोला, क्या समझा? डफरिन समझ गया कि जब हमारी कोई पॉलिसी, कोई इस तरह से निर्णय होते हैं तो ये विरोध भारत के पर्टिकुलर एरिया में नहीं, ऑल ओवर इंडिया। जबकि उस समय मोबाइल नहीं थे कि फोन करके हम बता दें वहां शुरू कर दो, वहां शुरू कर दो, कुछ नहीं थे। और ऑल ओवर इंडिया में विरोध एक बड़ी ताकत थी। डफरिन तेज दिमाग था, समझ गया इतनी जागरूकता और इतनी हिम्मत, साहस, इतनी यूनिटी है तो दुनिया की कोई ताकत, हम क्या दुनिया की कोई ताकत इनको आगे लंबे समय तक गुलाम नहीं बना पाएगी। उसने एक रणनीति तैयार किया, अपने ऑफिसर को ऑर्डर किया, आदेश किया। उसके ऑफिसर का नाम था ए वो ह्यूम। बुलाया, कहा ह्यूम, हालात जो देख रहे हो भारत का, फ्यूचर में गुलाम बनाना इनको संभव नहीं। कारण ये है जो मैंने आपको बताया, इतनी यूनिटी ऑल ओवर इंडिया में एक साथ प्रदर्शन, हमारा विरोध, इतनी बड़ी ताकत। उसने बताया डफरिन ने कि अगर पतले पतले पाइप से, बहुत पतला ही पाइप हो लेकिन सैकड़ों जगह से धुएं निकल रहे हो, पॉल्यूशन निकल रहा है लेकिन एक दो जगह नहीं सैकड़ों जगह से, तो भले ही पतले पाइप से है, सैकड़ों जगह से है, इसलिए इन सारे पॉल्यूशन धुएं पर कंट्रोल करना संभव नहीं होगा। डफरिन ने कहा ह्यूम को, जानते हो कब संभव होगा? सारे पॉल्यूशन को जो पतले पतले पाइप्स हैं सैकड़ों प्लेसेस से निकल रहे हैं, एक प्लेस से निकालो, एक ही मोटे पाइप से सारे छोटे पाइप को रोक दो, तो कितना हो मोटा पाइप है, प्लेस एक है, उस पर कंट्रोल करना आसान होगा। यह थिंकिंग था। क्या किया कि ह्यूम देखो, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन सेटअप करो इंडियन के लिए, एक ऐसा संगठन बनाओ जो common people of India, Bharat की आम जनता उस ऑर्गेनाइजेशन में भरोसा विश्वास रखती हो। कैसे संभव है? ये काम तुमको करना है ह्यूम। इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम इंडियन ओरिएंटेड रखना, भारतीय उन्मुख।
इनका अध्यक्ष भी भारतीय हो। इतने बहादुर हैं कि अगर कोई इंग्लिश मैन को अध्यक्ष प्रेसिडेंट बनाए तो हत्या भी कर देंगे। आप एग्जाम्पल प्रस्तुत कर चुके थे, याद कीजिए लाला लाजपत राय के हत्या के बाद आप बहादुर क्रांतिकारी जो पुलिस ऑफिसर सैंडर्स था उनको क्या कर दिए बहादुरों ने। ये एग्जाम्पल था। तो मालूम था डफरिन को इतने बहादुर हैं, गुलाम जरूर हैं, अगर कोई इंग्लिशमैन को इस ऑर्गेनाइजेशन का अध्यक्ष बनाया गया तो पक्का हत्या ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसलिए निर्देश दिया अपने ऑफिसर ह्यूम को, इसका अध्यक्ष भी भारतीय होना चाहिए, इसका नाम भी भारतीय उन्मुख। ह्यूम ने क्या किया, वायसराय के आदेश पर काम किया। इसका नाम क्या रखा, नाम रखा इंडियन, भारतीय। हम इंडियन हैं, नाम इंडियन खराब लगेगा? हर भारतीय को भारतीय अच्छा लगेगा, भारतीय नाम में। आगे क्या, राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय, इंडियन नेशनल। उसके बाद क्या, कांग्रेस। इंडियन नेशनल कांग्रेस का हिंदी होगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। कांग्रेस से मतलब है सभा सम्मेलन, इसका मतलब होगा भारतीय राष्ट्रीय लोगों का सभा सम्मेलन। क्या ये नाम किसी भारतीय को जिसके अंदर नेशनलिटी राष्ट्रीयता है, जहां भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन की बात की जाए, किसी भारतीय को ये नाम खराब लगेगा? किसी को नहीं, सबको अच्छा लगा। और प्रथम इसके हेड प्रेसिडेंट अध्यक्ष कौन अपॉइंटेड हुए, सभी जानते हैं, डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी, बंगाल के रहने वाले थे। कोई बंगाल का हो, पंजाब, यूपी, असम कहीं का, सबके मन में ये मैसेज पहुंचा, हमारा भारतीय भाई अध्यक्ष है, कहीं का भी हो, कोई विरोध नहीं करेगा। इसलिए डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी के अध्यक्षता पर कोई क्वेश्चन, कोई विरोध नहीं, सबने सपोर्ट किया। अब समझिए आगे, यही स्ट्रेटजी थी कि नाम भी भारतीय उन्मुख हो, इंडियन ओरिएंटेड, अध्यक्ष भी भारतीय, तो समझ गई थी सरकार, ब्रिटिश गवर्नमेंट डफरिन समझ गया था, अगर इंग्लिश नेम होगा और इंग्लिश अध्यक्ष होगा तो एक मिनट भी ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब आगे सुनिए, ये अपने उद्देश्य के लिए गठन किए, बट हुआ नहीं ऐसा। क्यों नहीं हुआ? आईएनसी अपना प्रारंभिक उद्देश्य बना लिया। इंडियन नेशनल कांग्रेस का इनिशियल अपना एम क्या था? अधिक से अधिक भारतीय जनता को अवेयर करो, अधिक से अधिक भारत के लोगों को जागरूक करो। अब इनके सदस्य जो स्त्रियां थीं, कम पढ़ी लिखी हमारे समाज की जो महिलाएं गांव में भी थीं, शहरों में, उनकी नुक्कड़ सभाएं करके और इनकी महिला नेता अवेयर जागरूक करती थी। माताओं, बेटियों, बहनों, डरने की जरूरत नहीं है।
आपके ऊपर मां भारती का लाज है, उनकी आजादी बस आपके सर पर है। सोच लीजिए, स्त्रियों की भी एक ग्रुप बन गई, उनकी क्रांतिकारी बाकायदे सब कुछ। इसी तरह से गांव के कम पढ़े लिखे, मोहल्ले में कम पढ़े लिखे लोग हैं जो अवेयरनेस की कमी है, पुरुष इनके मेंबर, उनकी नुक्कड़ सभाएं जगह जगह करके उनको समझाना, ऐसे वैसे, उनके अंदर भी पहले से ज्यादा अवेयरनेस, जागरूकता। अब हम भारतीयों के लिए एक बड़ा ताकत कौन बन गया? आईएनसी। डफरिन ने सोचा, क्या सोचकर मैंने ये तैयार किया, ये क्या हो गया? उसने सोचा भी नहीं था। आपने एक मुहावरा सुना होगा, एक मुहावरा है, सीने पर सांप लोटना। क्या मीनिंग होता है इसका? सीने पर सांप लोटना एक मुहावरा है। क्या होता है इसका मतलब? सांस रुकना। और कोई है? ईर्ष्या अपना, अच्छा, और कोई? ध्यान दीजिए, यूपीपीसीएस में हिंदी में ये क्वेश्चन पूछा गया। आप ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए सभी लोग, जितने भी बताए हैं गलत जवाब दिए हैं, सही जवाब सुनिए। सीने पर सांप लोटने से मतलब होता है हताश होना। देखिए, दो प्रकार की बातें, आप लोग कोई एग्जाम देते हैं, अगर एग्जाम में फेल हो गए ये बड़ी बात नहीं है, लेकिन हताश हो गए कि संभव ही नहीं है फ्यूचर में, प्लीज ये सब नहीं, ये सब नहीं, थोड़ी देर का क्लास है सिर्फ यहां, प्लीज। तो ध्यान दीजिए, जो एग्जाम फेल हो गया लेकिन हौसला मेंटेन है तो कल को रैंकर भी होगा अगला अटेम्प्ट, लेकिन एग्जाम फेल हुआ, हताश हो गया, अरे हमारे बस का तो एनडीए है ही नहीं, सीडीएस हमारे बस का नहीं। तो दो बातें, जो फेल हुआ है हताश नहीं है, अगली बार रैंकर भी होगा। शायद सेना में रहते हुए इतनी जबरदस्त प्रदर्शन, कितने पुरस्कार क्या क्या पाएगा, क्योंकि हौसले है, हौसला कुछ भी दे सकता है, हताश नहीं है। लेकिन दूसरा फेल हुआ, सिर्फ फेल नहीं, हताश हो गया। तो मैंने कहा कि डफरिन के सीने पर सांप लौट गया, मतलब क्या हुआ? हताश हो गया डफरिन कि अरे मैंने क्या सोचकर आईएनसी बनाया, आईएनसी ये सोचकर बनाया कि मेरी ताकत बनेगी, एक जगह से आवाज उठेगा, जब ये आंदोलन ऑल ओवर इंडिया से करेंगे, इसी ऑर्गेनाइजेशन से हम बातचीत करेंगे और यहीं से बातचीत करके निपटा लेंगे, पूरे देश में हमारे सरकार के लिए खतरा खत्म। लेकिन जैसा सोचा वैसा नहीं, जस्ट अपोजिट हो गया। इसलिए हमारे थिंकर्स, पॉलिटिकल थिंकर्स, हमारे जो चिंतक हैं, वो मानते हैं कि ये संस्था, ये ऑर्गेनाइजेशन जब सेटअप हुआ, अपना कार्य रूप दिया, तो कार्य करने का इसका तरीका ऐसा था कि डफरिन के सीने पर क्या हो गया? सांप, हताश लौट गया, हताश हो गया। और सही है, दरअसल कहा जाता है होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। और आप लोग बताइए ईश्वर को मंजूर क्या होता है? सच्चाई, अच्छाई। सच्चे मार्ग पर, ईमानदारी के मार्ग पर कौन था? हम लोग। हम लोग किसी को अत्याचार थोड़ी करते थे, गुलाम थोड़ी, अपना अधिकार, हमारा देश हमको दीजिए, तो सच्चाई के मार्ग पर आप थे। गलत मार्ग पर कौन था?
इसलिए ईश्वर ने साथ आपका दिया, उनको साथ नहीं। ये सच्चाई है और इसीलिए ये हमारी ताकत बन गई। अब आगे सोचिए, इसी आईएनसी ने क्या किया, 1938 की बात है, एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया। आईएनसी ने क्या डिसीजन लिया, हम भारतीयों के लिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली, एक संविधान सभा होगा, ठीक है, और उस संविधान सभा के सदस्य निर्वाचित होंगे जो भारतीयों के लिए संविधान का निर्माण करेगा। ये निर्णय लिया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने, 38 की बात है, तो निर्णय लिया और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने इनके निर्णय, आईएनसी के निर्णय को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या किया, आईएनसी के ऑन बिहाफ अनाउंस किया। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का ये निर्णय था, ये व्यक्तिगत किसी एक पर्सन का निर्णय नहीं था। किसके निर्णय थे? आईएनसी। आईएनसी संगठन जो था उसी के तरफ से, उसी के ऑन बिहाफ पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने यही बातें जो निर्णय मैंने सुनाया अनाउंस किया कि हम भारतीयों के लिए एक संविधान सभा होगा जो निर्वाचित होगा, आप करोड़ों भारतीयों के लिए संविधान निर्माण का काम इस तरह। लेकिन आप ये बताइए, ये सुनकर निश्चित रूप से उस समय सभी भारतीयों को कैसा लगा होगा? बड़ी उम्मीद, बड़ा अच्छा, अब हम लोग गुलाम नहीं रहेंगे, संविधान निर्माण हुआ ऐसे ऐसे। लेकिन ये बात ब्रिटिश गवर्नमेंट को कितनी अच्छी लगी होगी? बिल्कुल बेकार, अरे सोने की चिड़िया हमारे हाथों से निकल जाएगी, करोड़ों यहां से लूटती थी ब्रिटिश गवर्नमेंट, उसको यह बात बड़ी खराब लगा। इसलिए ब्रिटिश गवर्नमेंट के ऑफिसर उस समय के नेताओं को धमकियां दिए, तुम इंडियन बेवकूफ पागल हो, आजाद हुए नहीं, अपने से निर्णय ले लिए, हमारे गुलाम हो, अपने से डिसाइड कर लिए कि कैसी होगी संविधान सभा, संविधान सभा या कुछ भी व्यवस्था देने वाले हम गुलाम, लगता है स्वप्न देख रहे हो, धमकियां देने लगे। लेकिन इंडियंस लीडर समझ गए, इस निर्णय के बाद अगर इनके धमकी से हम लोग डर गए, हम इनके पॉलिसी का विरोध नहीं करेंगे, हम प्रदर्शन नहीं करेंगे, हम आक्रमण पहले जैसे करके इनको हताश नहीं करेंगे, तब तो ये समझ जाएं कि हमारे धमकी से डर गए। इसलिए डरने की जरूरत नहीं, जो भी होगा हम आंदोलन पहले के अपेक्षा और तेज कर दें। इसलिए आईएनसी के नेता विभिन्न क्षेत्रों में, कोई भी क्षेत्र हो, ये अपना प्रोग्राम रखना, लोगों को हिम्मत हौसले देना, स्वयं अनेक जगह प्रदर्शन करना, रेल की पटरियां उजाड़ो, पोस्ट ऑफिस व्यवस्था, सरकारी सभी पॉलिसीज के विरोध ये शुरू कर दिए। और इसमें बहुत ज्यादा संख्या में कॉलेजेस के स्टूडेंट छात्र भी भागने लगे, बहुत तेजी के साथ हौसले के साथ भाग लेने लगे। किसान, व्यापारी, हर वर्ग, यानी आपकी ताकत अब इतनी बढ़ गई, ब्रिटिश गवर्नमेंट की हालत बिगड़ने लगी। ये काम तो 38 में हुआ, बट 38 नहीं, आप इसी सिलसिला को जारी रखें आगे भी क्या यही।
आगे भी यही, यानी 1940 ये सिलसिला कंटिन्यू। तो 38 में जब ये तेज हुआ, 39 में बढ़ा, बढ़ते बढ़ते इनकी हालत बिगड़ गई। और बिगड़ती हालत और कैसे, 1940 की बात मैं आपको सुनाना चाहूंगा। इस समय वर्ल्ड वार चल रहा था, विश्व युद्ध चल रहा था, और विश्व युद्ध में हालत बिगड़ रही थी ब्रिटेन की, जापान हावी हो रहा था। देखिए, इसी को गुड लक बैड लक कहते हैं। जब आप अच्छा तैयारी किए हैं, परिस्थिति गड़बड़ हो गई, नहीं होता है, तो आपको कहा जाएगा आप भी माने कि बैड लक था, इतनी अच्छी तैयारी, परीक्षा के समय बीमार पड़ गई, ये हुआ। तो आपके लिए गुड लक था कि आप एक तो मजबूत ढंग से उन पर प्रेशर, प्रदर्शन, ताकत, और दूसरी तरफ उनकी हालत वहां बिगड़ रही है वर्ल्ड वार में। तो इस समय इन्होंने क्या किया, इस मजबूरी का फायदा आपको मिला, उस फायदा को मैं दिखाना चाहूंगा। 1940 की बात है, 1940 की बात है, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या लिया, एक ऑफर आपको दिया। इस ऑफर को क्या नाम दिया गया है, अगस्त ऑफर। इसको कहा जाता है अगस्त प्रस्ताव। जरा समझिएगा इसमें क्या प्रस्ताव ब्रिटिश गवर्नमेंट हम भारतीयों के लिए दी। तो 1940, 38, 39, 40 आते आते आपने हालत बिगड़ दिया। अब समझ गए, और उधर हालत बिगड़ा वर्ल्ड वार में। तो ये समझ गई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट अच्छी तरह से, आप इंडियन, हम लोग गुलाम जरूर हैं, लेकिन हम लोगों में ताकत है, हम लोगों में हिम्मत हौसले है। ये बात ब्रिटिश गवर्नमेंट जानती थी। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सोचा इंडियन गुलाम जरूर हैं, लेकिन बड़ी हिम्मत इन, अगर इनका सहयोग वर्ल्ड वार में मिल जाता है तो निश्चित वर्ल्ड वार हम लोग विजयी होंगे, ये समझ गई। तो अगस्त ऑफर 1940 में जो अगस्त की ये ऑफर है, इसलिए नाम अगस्त ऑफर। ऑफर जो ब्रिटिश गवर्नमेंट दिया, क्या ऑफर दिया? ऑफर ये दिया, इंडियंस, इंडियंस इस समय वर्ल्ड वार चल रहा है, वर्ल्ड वार में आप सहयोग कीजिए और वर्ल्ड वार में आपका सहयोग मिला, हम लोग विजयी होंगे। जैसे वर्ल्ड वार विजयी हुए, वर्ल्ड वार समाप्त होते ही इंडिया को हम डोमिनियन स्टेट प्रोवाइड करेंगे। मैं अभी समझा रहा हूं डोमिनियन स्टेट क्या होता है। तो हम इंडिया को डोमिनियन स्टेट प्रोवाइड करेंगे, यानी हिंदी में इसको बोला जाएगा अधिराज्य। तो अधिराज्य का दर्जा, डोमिनियन स्टेट का स्टेटस देंगे। ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ने आश्वासन दिया, वादा दिया। ये किस ऑफर में दिया? अगस्त ऑफर में। कि इस समय विश्व युद्ध चल रहा है, वर्ल्ड वार चल रहा है, इस वर्ल्ड वार में हमें सहयोग कीजिए और पक्का हम जीतेंगे। जैसे वर्ल्ड वार की कहानी खत्म हो गई, जीत गए, आपको डोमिनियन स्टेट का स्टेटस देंगे। What do you mean by dominion state? अधिराज्य क्या होता है समझिए, फिर आगे बढ़ूंगा। देखिए, खराब हो गया क्या वो?
तो पांच मिनट, पांच मिनट ले लें, चलिए पांच मिनट बस इसको एक्सप्लेन करके रोक देते हैं। ध्यान दीजिए, तो डोमिनियन स्टेट क्या होता है इसको समझिए। अधिराज्य क्या होता है? ब्रिटिश गवर्नमेंट जो डोमिनियन स्टेट अपने ऑफर में, अपने प्रस्ताव में दिया, ये क्या चीज होता है समझ लीजिए। डोमिनियन स्टेट एक ऐसा स्टेट जो कंप्लीटली फ्रीडम इंडिया कंट्री को मिलना नहीं था। क्या उन्होंने व्यवस्था दिया? मैक्सिमम मामलों में, अधिकतम क्षेत्रों में आप फ्री आजाद होंगे, अपने अनुसार सब कुछ कहेंगे। पार्शियल हमारा कंट्रोल, आंशिक कंट्रोल, नियंत्रण होगा। इस तरह की व्यवस्था जब किसी कंट्री, किसी देश को दिया जाता है तो उस देश की इसी व्यवस्था को क्या बोला जाता है? डोमिनियन, अधिराज्य। राज्य कब कहा जाता कि किसी भी तरह से कंट्रोल, नियंत्रण नहीं। जैसे आज भारत को क्या कहेंगे? राज्य। आज सॉवरेन है, संप्रभु है, इंडिया एक स्टेट है, और स्टेट के क्या क्या रिक्वायरमेंट है, आज टाइम नहीं है, नहीं तो मैं बताता, कल के क्लास में चर्चा करूंगा क्यों इंडिया स्टेट, समझ गए। तो इस तरह से ये इन्होंने वादा किया कि हम आपको मैक्सिमम मामलों में फ्रीडम, आजादी देंगे, बहुत पार्शियल, बहुत आंशिक रूप से हमारा, हमारे गवर्नमेंट, ब्रिटिश गवर्नमेंट का थोड़ा सा कंट्रोल रहेगा, ये इन्होंने वादा। भारतीय नेता कंप्लीट फ्रीडम चाहिए था उनको, पूरी तरह से आजादी, थोड़ा भी आपका कंट्रोल, आपका नियंत्रण नहीं। इसलिए इस अगस्त ऑफर का इंडियन पब्लिक, इंडियन लीडर ने क्या किया? डिनाई कर दिया, इनकार, हमें ये मंजूर नहीं है। आप 1940 अगस्त ऑफर आने के बाद सीधे से इनकार, 1940, 1941, 42 में भी वही जबरदस्त। आप बताइए, जब ऐसा उन्होंने किया, आपने इनकार कर दिया। जब दो पार्टी में लड़ाई चल रहा है और कोई एक पार्टी ऑफर देता है आपको, तो इसका क्या मतलब समझेंगे? वो पार्टी हमसे डर रही है, झुक रही है, तभी तो ऑफर आपके सामने। और दूसरी पार्टी जो आपके अगेंस्ट है, अगर झुक रही है तो आपका हौसला बढ़ेगा, हिम्मत या घटेगा, और बढ़ जाएगा कि अब तो विजय करीब है, ये डर रहा है, हिम्मत बढ़ गई। 42 आते आते और हालत बिगड़ गई और टाइम नहीं है, ये बार बार मना कर रहे हैं क्लास का। तो अगले क्लास में मैं बात करूंगा 42 में ब्रिटिश गवर्नमेंट क्रिप्स मिशन भेजा, उस मिशन का उद्देश्य क्या था, मैं चर्चा अगले क्लास में। तो आज यहीं तक, थैंक यू।